जनपद सिधार्थ नगर की पुलिस सर्विस लांस टीम को मिली बड़ी सफलता खोई हुए 65 मोबाइल फोन वा एक टैब को बरामद किया जिसकी कीमत लगबग 7,10,000 रुपे है आपको बताते चले जनपद में लोगों के खोई हुए मोबाइल फोन को बरामद की के जिले के पुलिस अधिक्षक अमित कुमार आनंद ने एक टीम बना रखी है जो लगातर जनपद में खोई हुए मोबाइल फोन को सर्विस लांस की जरिये खोजने में लगी रती है वहीं वर्तमान में जनपद में विविन इस्थानों पर गुम हुए मोबाइल फोन की गुमशुदगी समबदित थाने वा पुलिस का रले पर उपभोगताओं के दुवारा की गई थी जिसको लेकर सर्विस लांस टीम लगी थी पुलिस अधिक्षक अमित कुमार आनंद ने इन खोए हुए मोबाइल फोन की बरामदगी के बारे में प्रेस कॉंफरेंस कर दी जानकारी पुलिस अधिक्षक ने वितरड किया मोबाइल फोन पा कर मोबाइल धारकों के चेहरे खुशी से खिल उठे मोबाइल धारकों ने बताया कि हम लोगों को विश्वास नहीं था कि हमारा खोया फोन हमें फिर से मिल जाएगा तो वहीं दूसरी तरफ मोबाइल धारक पुलिस की प्रशंशा कर रही है इसे पूर में जनपत की सर्विस लांस शेल टीम ने एक हजार अड़तालिस अदद खोय हुए मोबाइल फोन बरामत कर टीम द्वारा मोबाइल धारकों बापस किया जा चुका है सिदाद नगर सर्विलांस टीम ने बहुती सरान्य कारे करते हुए आज पैसर मोबाइल और एक टैब बरामत कर जो खोय हुए थे उनके ओरिजनल मालिकों को सुपर किया है इसकी जो बरामत किये गए मोबाइल और टैब है इसकी बजार में कुल कीमत लगवक सात लाग दस अजार होगी इस वर्ष अब तक कुल 346 मोबाइल खोय हुए बरामत करके उनके ओरिजनल मालिकों को प्रवाइड किया गया है प्रवाइड के दौरा बहुती सराण्य कारे किया गया पुरी टीम को प्रशस्ति पत्र दिया जाएगा देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर